Hello, good morning, Ram Ram ji. आ जाइए जी आप सभी भी, करते हैं एक नए व्लॉग की स्टार्टिंग। तो आज वाला व्लॉग बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है, तो आज मैं आपके साथ ये वाली रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो ये जो मिठाई है बहुत ही ज़्यादा tasty है और ये मैंने आंगनवाड़ी में मिलने वाले दूध से बनाई है। तो कहीं से भी स्किप मत करना वीडियो को, क्योंकि हर पार्ट बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो ये देखिए जी, कई दिन की ना मलाई इकट्ठी हो रखी थी, तो मैंने सोचा कि चलो मैं मलाई गर्म कर दूं और मैंने मलाई गर्म होने के लिए रख दी है और मलाई ने घी भी छोड़ना शुरू कर दिया है, तो देख सकते हो आप। और मलाई को ना हमें इतना ही गर्म करना है, मतलब कि इसके अंदर दाना नहीं बनना चाहिए, क्योंकि जब दाना बन जाता है ना तो फिर वो उसके बाद ये मिठाई अच्छी नहीं बनती है। तो ये देखिए इसका टेक्सचर कुछ इस तरह का होना चाहिए, जैसे हमारा खोया होता है ना, हम खोया नॉर्मल खोया बनाते हैं तो वैसे ही ये देखिए बिल्कुल चिकना है ये, इसके अंदर दाना बिल्कुल भी नहीं बना है। और ये इतना सारा मैंने इसके अंदर से घी भी निकाल दिया है। तो वैसे तो इसको ऐसे ही फेंक देते हैं खुरचन बोल के, पर मैं इसको हमेशा यूज़ करती हूँ कुछ ना कुछ मिठाई बनाने में। तो ये देखिए जी, मैंने एक गिलास दूध लिया है और दूध मैंने नॉर्मल दूध लिया है बिल्कुल, जैसे कि गर्म होने के बाद जो ठंडा हो जाता है, और मलाई वगैरह उतार रखी है इसकी, तो बिल्कुल पतला है ये दूध। आपके पास जैसा भी हो आप वैसा ही ले सकते हो। अगर दूध ना भी है तो यहाँ पे आप एक गिलास पानी भी यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये देखिए एक कटोरी था वो जो खोया निकला था, ज़्यादा भी नहीं था होगा मेरे ख्याल से सौ डेढ़ सौ ग्राम ही होगा। तो मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। ये नेक्स्ट डे की क्लिप है, फ्रिज में रख दिया था रात को, तो मैंने इसको उठा के, और ये देखिए अभी ना अच्छे से दूध के साथ ये मावा था जो वो अच्छे से घुल गया है। और अभी इसको हमें चार से पाँच मिनट के लिए पका लिया है, जिससे कि जो वो दूध और जो खोया है वो एक साथ सा हो गया है, अलग-अलग नहीं दिख रहा है। और अभी मैंने इसके अंदर मिल्क पाउडर ऐड किया है जो आंगनवाड़ी से मिलता है। और हाल फिलहाल मेरे पास एक ही पैकेट है, क्योंकि इसकी कुछ ना कुछ मिठाई मैं बनाती रहती हूँ। तो आप जो भी कोई चैनल पे नया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और लाइक भी करना। तो ये देखिए जी, इसको ना तीन से चार मिनट और पका लिया है मैंने और ये गाढ़ा सा हो गया है। तो अभी इसके अंदर मैं मतलब कि टोटल ना इसके अंदर मैंने दो कटोरी मिल्क पाउडर ऐड किया था और इसको बार बार कंटिन्यू मतलब चलाते रहना है। अगर इसको ऐसे ही छोड़ दिया ना तो ये नीचे तली में लग जाएगा। तो अभी मैंने इसके अंदर चीनी डाली है और चीनी को मैंने मिक्सी में से पीस लिया है और चीनी की वजह से ही इसका कलर है जो इस तरह का थोड़ा सा डार्क डार्क सा आएगा। तो चीनी को पीस लेना है पहले, नहीं फिर कई बार ना ऐसा होता है कि चीनी का दाना मोटा होता है तो उसके अंदर ना वो दाना सा रह जाता है, जिससे कि हमारी जो बर्फ़ी है वो अच्छी नहीं होती। और मुझे थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा था ये, तो इसके अंदर मैंने आधा गिलास पानी ऐड कर दिया है। और पानी गर्म करके ऐड करना है, वो मैं आपको दिखाना भूल गई यहाँ पे, क्योंकि भूल क्या गई, मेरे फ़ोन का कैमरा बंद हो गया था। क्योंकि बच्चों के साथ ना ये पंगा रहता है, क्योंकि ये रेसिपी बनाते टाइम कभी फ़ोन ऑन करना पड़ता है और कभी ऑफ करना पड़ता है, तो उसी दौरान कैमरा बंद हो गया और मुझे पता नहीं लगा। तो ये देखिए जी, इसको दो से तीन मिनट के लिए और पका लिया है पानी डालने के बाद। और इसको ना आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हो, ना ये ज़्यादा गाढ़ी की है मैंने और ना ही ज़्यादा पतला। तो मैंने इसको मिठाई के डब्बे के अंदर डाल लिया है। अभी इसका ये फ़ायदा रहेगा क्योंकि इसको उतार, जब हम इसके पीसेस काटेंगे तो ये बिल्कुल आसानी से उतर जाएगी। और डब्बे के अंदर ना हमने अच्छे से घी लगा लिया था, हल्का ही लगाना है घी, ज़्यादा नहीं लगाना है। और इससे इसकी शेप भी परफेक्ट आ जाएगी बिल्कुल, ये भी फ़ायदा रहेगा। और मैंने इसको उठा के रख दिया था। ये अभी मैं आपको नेक्स्ट डे की क्लिप दिखा रही हूँ। तो अगले दिन है, क्योंकि शाम काफ़ी टाइम हो गया था इनको मतलब खाने पीने का काम निपटाया मैंने पहले, रोटी वगैरह, तो उसके बाद बनाई थी मैंने ये, काम वाम सारा निपट गया था, फिर मैंने इसको रख दिया था। तो अब ये देख सकते हो आप कितनी आसानी से कट रही है। और ये वाली रेसिपी आप ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना, क्योंकि मुश्किल से मुश्किल इसमें पंद्रह मिनट लगती हैं, तो बहुत ही दस पंद्रह मिनट में बन के तैयार होने वाली है और बहुत ज़्यादा tasty लगती है। कोई बता नहीं सकता खाने वाला कि ये मिठाई हमने उस मिल्क पाउडर से बनाई है। तो ये फ्रिज में से निकाल के लाई थी मैं, तो इस वजह से थोड़ा ऊपर से ऐसे दिख रही है। तो देख सकते हो आप, बिल्कुल जालीदार बनी है, ये नहीं है कि भाई ये एक वैसे ज़्यादा ठोस है, ऐसा कुछ भी नहीं है, बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है, मुंह में जाते ही घुलने वाली है। और शेप तो आप इसकी देख ही सकते हो। तो गाय की मैंने निकाल दी है। सबसे पहले मैं मम्मी से टेस्ट कराऊंगी और मम्मी को सच में बहुत ही ज़्यादा पसंद आई है ये।
किसी लगी?
खैर मैं बनाती रहती हूँ। कोई
कैसी लगी बेटा?
यम्मी।
यम्मी। इसकी क्यों खाओ हो फिर आप?
और मांग ले।
मैं नीचे ना जाऊं बेटा, इब नीचे रखी है मैं, मैं ना ले आऊं इब, सुबह खाइए। फिर आप फिर आपने इसकी क्यों खाई?
ना मैं तो लूंगी।
अरे तूने खा ली अपनी, अपने आली मत दे दे बेटा थोड़ी सी। किसी बन रही थी पर आपने किसी लगी बेटा?
मम्मी।
तेरे पापा तो पूछण दे।
एक और ले के दिखाओ कि खा के जब तो बताऊंगा।
अच्छा शरीफ बे निपटा दियो आप, सुबह ले लियो।
मम्मी बना तो ये यम्मी है।
फिर क्या ले आई थी मैं? चार लेकर आई थी।
चार बड़ी तू वो ले आई थी।
ये दे।
फिर जिसी बर्फी होया करे उसी तो थी ये। ये भी ये वो तो था नहीं मैं मैं बहती आले लड्डू हो कि भाई ये इतनी बहरी बहरी बना दे एक एक किलो का एक, पर बढ़िया बन रही थी है ना।
मेरे पास टॉफी आ गई।
सही खा लेन दे ना, इस छोरी की भी खोस के खा गया, इनकी भी इसकी भी ले ली।
वो कर दिया बंद।
बस इसमें ना ये ध्यान रखना है आपको, जो मिल्क पाउडर है थोड़ा थोड़ा करके ही ऐड करना है।
देखिए लाडो, आइए मेरा बेटा रे, आइए रे मेरा लाडू, आइए रे मेरा छोटा सा लाडू।
यहाँ दे। इस तो तो
ये लाडू तो थोड़ा ही है क्या? अरे लाडू तो थोड़ा ही है क्या भाई?
अरे लादो तो तुम्हारा ही।
अरे लाडू तो रूही गया था रे।